नम्मर वन चानल के नम्मर वन शो साज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला साज़िश में आज बात इसराइल को लगे एक बहुत बड़े जट्के की करते हैं इरान के एक बड़े हत्यार ने इसराइल के युद्ध में एंट्री माली है नेतन याहू को इस हैत्यार के बारे में जब से पता चला है उनकी नहीं पूरे इसराइली सेना की नीद उड़ गई है अब डर है कि इरान ने अगर युद में एंट्री कर ली तो इसराइल कुद को कैसे बचाएगा इसराइल को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दस बीस नहीं, सौ दो सो नहीं, बलकि 358 मौत देना चाहता है इरान इसराइल के सामने इतने दुश्मन खड़े हो गए हैं कि उसे 358 मौत देना चाहते हैं इसराइल ने गाज़ा पर जितने बम गिराएं हैं, उसका बदला 358 मौत से लेना चाहते हैं 358 मौत के क्या माइने हैं? 358 मौत का खौफ कितना जादा है? यह इस सुप इसराइल के चारों तरफ यमराज बनकर मनतरा रहा है यहां हेजबुल्ला भी है, इरान भी है, खुथी भी है और अब इराक का वो मिलीशिया भी है जिसने अमेरिका का जीना मुश्किल कर दिया है आखिर 358 मौत है क्या? और इसराइल क्यों इस से घबराया हुआ है? क्योंकि यह एक ऐसा हथियार है जो इरान से निकल कर अब हेजबुल्ला के पास पहुँच गया है खुथी इसे लगातार फायर कर रहा है 358 मौत की मिस्टरी अब खुल कर सामने आ गई है इसी मिसाइल से या कहें ड्रोन से हिजबुल्ला ने इसराइल के बहुत बड़े सीक्रेट एजेंट को मार गिराया है हिजबुल्ला के महसचेव हसन नसरल्ला ने कहा था कि वो इसराइल के खिलाफ उनका हर विकल्ब तयार है और इसी का हिस्सा है 358 मौत ये है जमीन से आस्मानी टार्गेट्स को खत्म करने वाली 358 मिसाइल और ये बांट रही है 358 मौत हिजबुल्ला ने इसी मनराने वाली मिसाइल से इसराइल के बहुत ही खास ड्रोन हरमेज को मार गिराया हरमेज 450 इसराइल का बहुत ही भरुसेमन ड्रोन है जिससे एंटी टैंक मिसाइल फायर की जाती है जब ये ड्रोन लेबनन के आस्मान में पहुचा तो हिजबुल्ला ने उस पर 358 मौत माटने वाली मिसाइल फायर की और देखिए क्या नतीजा निकला ये इरान का वो हर्फन मौला हथियार है जिसे ड्रोन भी कहा जाता है ये इरान की मिसाइल भी है जो इरान की ड्रोन टेक्नलोची को मौत बरसाने वाली सबसे नई तकनीक साबित कर रही है इरान से निकले 358 मौत इसरेल के खुफिया मिशन को दुआ दुआ कर रही है 358 नाम की ये मिसाइल एक डून की तरह काम करती है जो फायर करने के बाद आस्मान में आठ नंबर के आकार की तरह गश्ट लगाते रहती है और जैसे टार्गेट इसकी जट में आता है ये उस से जाकर टकरा जाती है 358 मिसाइल में आगे की तरफ लगा इंफ्रा रेड सेंसर इसे टार्गेट की भनक देता है और फिर ये अपने निशाने की तरफ बढ़ जाती है ये एक डून से तेज रफतार से चलती है जबकि एक मिसाइल के मुकाबले में इसकी स्पीड कम होती है अमेरीका से लेकर यूरोप तक इसी मिसाइल की बात कर रहा है इसराइल में भी यही मिसाइल चरशा में है हिस्बुल्ला ने जब से इसराइल का ड्रोन मार गिराया है तब से लेबनान के आस्मान में चिंगारी की नई शुरुआत हुई है जो इस जंग के दाइरे को और बढ़ा सकती है इस बीच इरान से एक नई तस्वीर वारल हो रही है यह है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने की जो इरान के घाजा नाम के ड्रोन को देखने पहुंचे है इस ड्रोन को इरान का सबसे पाउरफुल लीडर क्यों देख रहा है? इस वक्त पूरी दुनिया में इसके मतलब निकाले जा रहे हैं इरान ने घाजा नाम का जो ढून बनाया है ये 2000 किलो मीटर के दायरे में उपरेट कर सकता है ये 35 घंटे तक 300 किलो मेटर प्रती घंटे के रफदार से ओडान भर सकता है 35,000 फीट की उचाई तक ओड़ सकता है और सबसे ख़दरनाक बाद ये 13 मिसाइल लेकर ओड़ सकता है ठीक ऐसे ही अपने हथियार इरान ने रूस को भी दिखाये थे जब 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू ने इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो दस्वीरी सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की खास-खास मिसाइल देखने तहरान आये इरान ने उनके सामने अपने एक-एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को योक्रेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरोस्पेस फूर्स के कमांडर ब्रिगेटिया जनरल आमर अली हाजी जादे साथ-साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है तब शोईगो ने 358 नाम के इस मिसाइल में बहुत दिल्चस्पी दिखाई और एरान के अफसरों ने भी बताया कि इस हथियार से वो योपरेन के ड्रोन और पूर्ज मिसाइल को खत्म कर सकते है ऐसा हथिया जिसमें पूतिन को भी दिल्चस्पी है वो बहुत बड़ा कहर बरपा सकता है इसमें कोई शक नहीं 358 की रेंज अब एरान से लेकर योपरेन और योपरेन से लेकर इसरैल तक हो गई है ये बात साफ है कि 358 मौत वाकई इसरैल में मौत मांकने के लिए तयार की गई है जब से एरान की मिसाइल का खत्रा बढ़ा है तब से इसराइल की ड्रोन एक्टिविटी कम हो गई हैं जाहिर है कि नेतनियाहू अब ये जानते हैं कि अगर हिजबुल्ला को रोकना है तो सिर्फ ड्रोन से काम नहीं चलेगा क्योंकि लेबनान के आस्मान में 358 वाली मौत मनरा रही है इस वर्ट पश्य मेश्या में युद्ध की जो आग लगी हुई है घाजा पर बंबारी के बीच हमास और इसरेल के बीच जिस तरह की टक्कर हो रही है उसमें अब नया खत्रा इसरेल और लेपनन का बॉर्डर भी है यहां भढ़के शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भढ़का सकते हैं और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं पहले हैं इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमीन नितनियाहू, दूसरे हैं ऐरान के रजच शबती अब्राहिम रईसी, तीसरे हैं अमेरिका के रजच शबती जो बाइडन, और चौते हैं यॉर्प से लेकर अमेरिका तक सब को हिला देने वाले रूस के रजच शबती व्लाद लेकर इस वक्त सबसे ज़्यादा एक्टिव एरान है, एरान में हिजबॉल्ला और यमन के हुधी विद्रोयों तक एतने हत्यार पहुचा दिये हैं, कि अगर इसरेल ने गासा पर बंबारी नहीं रोकी, तो हिजबुल्ला और हुथी दोनों इसरेल पर बंब बन कर फड़ सकते हैं ये बाद नितन्याहु भी जानते हैं इस वक्त लेबनन और इसरेल के मौत वाले बॉर्डर पर हिजबुल्ला का पूरा कंट्रोल है हिजबुल्ला अब ऐसी मिसाइल फायर कर रहा है जिसके आगे इसरेल के टैंक तोप रगड़ते हुए नजर आ रहे है हिजबुल्ला ने निकाली है तीन बहुत ही खतरनाक एंटी टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर ये मिसाइल इरान से सप्लाई की जाते रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुल्ला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुल्ला तीन तरह की एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल इस्तिमाल कर रहा है ये है कॉर्नेट इसकी रेंज पांच किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुगा है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है तूसरी है बीजिम 71 टो एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल रेंज है साढ़े तीन किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉंकोर्स रेंज चार किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है तीनों मिसाइल बहुत ही घातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेयल के अग्डे उड़ाए हैं उससे ये बात साबित हो जाती है इस भुल्ला का दावा कि उसका हर हमला इसरेयल को मुखोड जबाब है लिएपने फिल एायाम काली मादी जड़ जड़गल्स तेहिड़ा जड़ाए जड़ा लुल्वा उड़ाए लियालेग उर्ट ऐसमाशना से इस घिस अजब घड़गा इस गल्दा अजबा इसलिगाद माद उड़ाए लॉपल्गा उर्फदुर्ण उड़ाए ओर पिज ज के बात साफ है कि अब हिजबुल्ला 358 मौत के साथ इस्रैल पर हमला कर रहा है। के साथ इस्रैल की सिना ने अपना गोला बारूट तयार रखा हुआ है। के बात जैसे बनते हुए नजर आ रहे हैं। और अब हिजबुल्ला के हमलों के बाद सब की नजर इरान पर है।